सभी छात्र देख सकते हैं कि इंटर और मैट्रिक परीक्षा को लेकर अध्यक्ष ने जानकारी दी है। दोस्तों, क्या जानकारी दी है इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि केंद्रों पर होगा रोल नंबर से कॉपियों का मिलान। दोस्तों, ये फर्स्ट बार हो रहा है बोर्ड परीक्षा 2019 में कि दोस्तों केंद्रों पर होगा रोल नंबर से कॉपियों का मिलान। इसके साथ ही देखिए, इंटर व मैट्रिक परीक्षा के पहले सभी परीक्षार्थियों के रोल नंबर से उनके सभी विषयों की उत्तर पुस्तिकाओं का मिलान किया जाएगा। यानी दोस्तों, जितने भी इंटर और मैट्रिक परीक्षा के छात्र होंगे उनके दोस्तों कॉपियों को रोल नंबर से सभी विषयों की उत्तर पुस्तिकाओं का मिलान किया जाएगा। इसके साथ ही गड़बड़ी मिलने पर तत्काल उसमें सुधार किया जाएगा। यह सारा काम परीक्षा केंद्रों पर ही होगा। जहाँ पर दोस्तों आप लोग का सेंटअप होगा वहीं पर ये सारा काम होगा। इस बार सभी केंद्रों पर आठ दिन पहले ही उत्तर पुस्तिका भेज दी जाएगी। यानी दोस्तों बोर्ड परीक्षा दो हज़ार में पहली बार हो रहा है कि आठ दिन पहले आप लोगों का उत्तर परि, उत्तर पुस्तिकाएँ भेज दी जाएगी, जहाँ पर आप लोगों का परीक्षा केंद्र होगा, ताकि मिलान का काम हो सके। यह सारी जानकारी Bihar bord के अध्यक्ष आनंद किशोर ने केंद्राधीक्षकों के लिए आयोजित कार्यालयशाला के कार्यालयशाला के दौरान दी है। सोमवार को पटना स्थित बाबू सभागार में दो पालियों में हुई कार्यालय के इंटर के तेरह सौ उनचालीस तो मैट्रिक के चौदह सौ अट्ठारह केंद्राधीक्षक अपने दो दो सहयोगियों के साथ शामिल हुए। दोस्तों सोमवार को दो पालियों में पटना स्थित बाबू सभागार में हुआ था, जिसमें दोस्तों इंटर के तेरह सौ उनचालीस तो मैट्रिक के चौदह सौ अट्ठारह केंद्राधीक्षकों अपने दो सहेलियों, दो सहयोगियों के साथ शामिल हुआ था। इसके साथ ही इस बार ज्ञात हो कि इस बार इंटर व मैट्रिक की सभी उत्तर पुस्तिकाओं पर छात्र के रोल नंबर, रोल कोड, नाम, अभिभावक के नाम आदि बोर्ड से ही प्रिंट अंकित रहेगा। यानी दोस्तों ये 2019 की परीक्षा में ही बदलाव किया गया। आप लोग का जो दोस्तों उत्तर पुस्तिकाओं पर छात्र का रोल नंबर रहेगा दोस्तों, पहले ही रोल कोड, नाम, अभिभावक के नाम आदि बोर्ड से ही प्रिंट अंकित रहेगा। छात्रों को केवल हस्ताक्षर करना है। यानी दोस्तों आप लोगों को सिर्फ अपना हस्ताक्षर करना है जैसे करते हैं, नहीं तो सब बोर्ड ही की तरफ से रहेगा। रोल नंबर, आपका रोल कोड सब दोस्तों उत्तर पुस्तिकाओं में दिया रहेगा। इसके साथ ही देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि दस फीसदी बिना प्रिंट वाली कॉपियों से भी रहेगी केंद्रों पर। यानी यहाँ पर परीक्षा केंद्रों पर दस परसेंट बिना प्रिंट वाली कॉपियों भी भेजी जाएगी। किसी कारणवश किसी छात्र के रोल नंबर आदि में गड़बड़ी हो जाती है तो उसे बिना प्रिंट वाली कॉपी दी जा सके। यानी अगर किसी छात्र का यानी दोस्तों दस परसेंट बिना जिस पर प्रिंट नहीं किया रहेगा वो भी कॉपी भेजा जाएगा, जिससे अगर किसी छात्र का कॉपी गड़बड़ हो जाता है तो दोस्तों वह कॉपी उसको दोबारा दी जाएगी। इसके साथ परीक्षा की एक दिन पहले भिक्षक करेंगे ज्वाइन। मैट्रिक व इंटर परीक्षा के एक दिन पहले भिक्षकों को ज्वाइन करना होगा। अध्यक्ष ने कहा कि सभी भिक्षकों को समय से नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। किसी भी हालत में एक दिन पहले सभी को ज्वाइन कर लेना है। यानी दोस्तों जब आप लोग का एग्जाम स्टार्ट होगा उससे एक दिन पहले सभी, यानी जो आप लोग का होमगार्ड टीचर रहेगा दोस्तों, जो चोरी को रोकने के लिए, उसको एक दिन पहले ज्वाइन कर लेना है। इसके साथ यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि अलग अलग रंगों में पैकेट में होगी परीक्षा सामग्री, यानी अलग अलग रंगों के पैकेट में होगी परीक्षा सामग्री। परीक्षा सामग्री एक दूसरे से न मिले, इसीलिए बोर्ड इस बार एहतियात बरत रहा है कि परीक्षा केंद्रों पर जो भी परीक्षा संबंधित सामग्री जाएगी उसे अलग अलग पैकेट में रखा जाएगा। हर पैकेट का रंग अलग होने से गड़बड़ी नहीं होगी। इसमें उपस्थिति पत्रक, उत्तर पुस्तिका, कदाचार में पकड़े गए छात्र, खारियत रिपोर्ट आदि शामिल है। और इसके साथ ही देखिए दस मिनट तक होगा प्रवेश पत्र, यानी दोस्तों आप लोग का मात्र दस मिनट तक होगा प्रवेश पत्र। परीक्षार्थी को केंद्र पर दस मिनट पहले तक प्रवेश मिलेगा, यानी आप लोग का मात्र दस मिनट पहले तक प्रवेश मिलेगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि प्रथम पाली साढ़े नौ बजे प्रारंभ होगी, इससे दस मिनट पहले तो छात्र केंद्र पर में प्रवेश कर पाएंगे और दूसरी यानी दोस्तों दस मिनट आपको पहले, नहीं तो इसके बाद अनुमति नहीं दी जाएगी परीक्षा हॉल में घुसने का। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि प्रथम पाली साढ़े नौ बजे प्रारंभ होगी, इससे दस मिनट पहले तो छात्र केंद्र में प्रवेश कर पाएंगे। और दूसरी पाली दोस्तों वन सवा पौने एक बजे यानी वन पैंतालीस से शुरू होगा तो वन पैंतीस तक प्रवेश आप कर सकते हैं, यानी दोस्तों सिर्फ दस मिनट पहले। और यहाँ पर देखिए चोरी को लेकर दोस्तों कितना बड़ा बदलाव किया है, हर छात्र की दो बार तलाशी की जाए। दोस्तों आप लोग से अनुरोध है कि आप अभी से अपना स्टडी शुरू कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों अब तो फरवरी में आप लोग का एग्जाम है। देखिए इसीलिए चोरी अब चोरी पे निर्भर नहीं रही, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि हर छात्र की दो बार होगी तलाशी। केंद्र पर प्रवेश के दौरान छात्र की दो बार तलाशी होगी। पहली बार प्रतिनियुक्ति दंडाधिकारी एवं पुलिस बल करेंगे, यानी दोस्तों पहली बार दंडाधिकारी एवं पुलिस बल, और दूसरी तलाशी दोस्तों भिक्षकों द्वारा की जाएगी। प्रत्येक 25 परीक्षार्थियों पर एक भिक्षक तलाशी करेंगे। इस बार दोस्तों बोर्ड परीक्षा 2019 में बहुत बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। यानी दोस्तों मात्र पच्चीस पच्चीस परीक्षार्थियों पर एक भिक्षक तलाशी करेंगे। इसके साथ यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि केंद्र अधीक्षकों ने बताई अपनी समस्याएं। कार्यशाला में कई केंद्र अधीक्षकों ने परीक्षा हॉल में उत्तर पुस्तिकाओं देने के समय आने वाली दिक्कतें भी रखी। इसके अलावा केंद्राधीक्षकों ने बोर्ड के सभी विषयों की कॉपी का अलग अलग संख्या देने का आग्रह किया। दोस्तों आप सभी को पता चल गया कि बोर्ड परीक्षा दो हज़ार उन्नीस में क्या क्या बदलाव है। यानी दोस्तों हर छात्र की दो बार तलाशी होगा चोरी रोकने के लिए, और दोस्तों अलग अलग रंगों के पैकेट में होगी परीक्षा सामग्री। और आप लोग को तो पता चल गया कि आप लोग को उत्तर पुस्तिका पर कुछ नहीं भरना है, सिर्फ दोस्तों आप लोग का अपना सिग्नेचर करना है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, और Bihar bord से जुड़ा ऐसे ही न्यूज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। नीचे में एक छोटा सा रेड कलर के बटन होगा, उसको दबा के आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब के साथ ही एक छोटा सा बेल आइकन का भी ऑप्शन आएगा, उसको भी दबा दीजिएगा, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आप सभी को मिल सके। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं।